तो हेलो, नमस्ते, राम राम, क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद करता हूं सभी लोग बहुत बहुत बढ़िया होंगे। भाई साहब अक्षय पाजी का दिमाग खराब है या फिर क्या है, I don't know, क्योंकि ये कहते हैं कि भाई साहब हम इतनी मूवी लेके आती हैं और हमारे स्टारडम में चार चांद लग नहीं रहे हैं। जहां कहानी है वहीं कहानी अटकी पड़ी है, क्योंकि ये काम क्या करते हैं भाई, एक ही साल में चार से पाँच फिल्म लाने की हड़हड़ी इन्हें जो रहती है, और इसमें कई बार ये ऐसे ओरिजिनल कंटेंट पर काम ना करके रीमेक कंटेंट पर ज़्यादा काम करते हैं, जिसमें से उस रीमेक कंटेंट में एक नंबर और बढ़ाने के लिए इनकी नई मूवी का ट्रेलर आ चुका है sarfira, जिसके बारे में भी बात करने वाले हैं और वही बताऊंगा कि भाई साहब ये किसका रीमेक होने वाला है। लेकिन उससे पहले क्या करना है, वीडियो को एक लाइक, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ, आजकल थोड़ा लेट वीडियो आ रही है, इसलिए भी आ रही है क्योंकि अदर प्रोजेक्ट्स में थोड़ा काम चल रहा है, क्योंकि इस वाले चैनल में वो यूट्यूब अपना वो साथी बंधु वाला हिसाब किताब नहीं सपोर्ट कर रहे हैं, that's why कि थोड़ा सा बैकअप बनाना पड़ रहा है। फिलहाल बैक टू the point कि भाई sarfira का ट्रेलर आ चुका है, जो अगर देखें एक व्यूअर्स की नज़र से जो ओरिजिनलिटी की बात कर रहे हैं तो भाई साहब ट्रेलर फुल प्रॉमिसिंग है। जो इसमें कहानी होने वाली है वो बिल्कुल डाउन टू अर्थ एक ऐसे बंदे की कहानी होने वाली है जो फुल आपको इंस्पायर भी करके जाएगी, मोटिवेट भी करके जाएगी, क्योंकि वो बंदा फुल कर्जे में डूबा है, लेकिन उसके पास एक आइडिया है, कुछ कर करने का वो जज्बा जुनून है। एक ऐसे इम्पॉसिबल को सेट करना जो शायद कोई ख्याल में भी नहीं लाता होगा। लाइक वो चाहता है कि गरीबों को भी उड़ने का मौका मिले, यानी प्लेन में जाने का मौका मिले, जिसमें टिकट प्राइस एक रुपए के आसपास हो। सेंस बनाता है कोई बात। तो भाई साहब ये इस बारे पर बात होने वाली है। इसमें जो भी जद्दोजहद होगी वो ट्रेलर में भी देखने को मिल रहा है, किस हिसाब से ये अपना दिमाग का भी इस्तेमाल करने वाला है, अपनी will power का इस्तेमाल करने वाला है। एंड स्ट्रगल तो भाई पेल के मिलने ही मिलने वाला है, क्योंकि चीपेस्ट प्राइस में ये अपने गांव वालों को उड़ाना चाहता है और वो प्रॉमिस भी कर कर आ चुका है। बैक टू the point कि भाई साहब ये रीमेक किसकी होने वाली है। रीमेक होने वाली है कोई ऐसे में से छोटे बड़े स्टार की नहीं, भाई साहब साउथ के बहुत बड़े स्टार हैं सूर्या, जिसकी मूवी अभी चार से पाँच साल पहले ही आई थी, सुराराई पोट्रू करके, जिसकी हिंदी में टाइटल था उड़ान। और ये मूवी स्टिल अभी भी प्रेजेंट आपको मिल जाएगी अमेजॉन प्राइम पर। तो बहुत सी हिंदी ऑडियंस ने इस मूवी को पहले ही रीच आउट कर लिया है, मैंने भी जहां तक इस मूवी को देख ही लिया है। तो भाई जिस हिसाब से ट्रेलर देखने को मिल रहा है, मोटा मोटा भाई फुल कॉपी लग रहा है, कोई एक्स्ट्रा मेहनत करने करने वाली चीज़ें इसमें देखने को मिल नहीं रही है, क्योंकि कैरेक्टर्स भी जो हैं इसमें लगभग में लगभग सेम है, बस मेन फेस को चेंज कर दिया है, यानी अक्षय कुमार का जो हुक्म का इक्का वाला हिसाब खेलने की कोशिश कर रहे हैं, बस वही है। दूसरी बात की फैक्टर्स ये कि भाई साहब इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं क्या? हाँ कर सकते हैं। किस बेस पर कि जो प्रोड्यूसर्स हैं वो प्रोड्यूसर जो सूर्या अपनी मूवी ओरिजिनल वाली थी वही बंदा इस मूवी को प्रोड्यूस कर रहा है। दूसरा ये कि भाई साहब ऐसे हमने बहुत से फैक्टर देखे हैं कि जो मूवी रीमेक होती है वो सब बेकार ही नहीं होती है, कुछ ऐसी भी होती है जो ओरिजिनल से भी ज़्यादा आग लगा कर जाती हैं। लाइक हमें कबीर सिंह की बात कर लो, चाहे दृश्यम मूवी की बात कर लो, भोला मूवी की बात कर लो, दृश्यम टू की बात कर लो, और भी ऐसी मूवी अभी करके शैतान मूवी आई थी अजय देवगन की, तो भाई वो सारी मूवी दमदार थी। दूसरा ये कि डायरेक्टर सेम है, जो डायरेक्टर उस ओरिजिनल में था वही डायरेक्टर इसमें भी होने वाला है। तो कई बार ये पॉसिबिलिटी भी हो जाती है कि जब सेम विजन डायरेक्टर का डायरेक्टर का रहता है और डायरेक्शन वही रहती है तो भाई मूवी थोड़ा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी देने की कोशिश करते हैं। लाइक कबीर सिंह जिसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, मेकर्स हैं वो पहले भी ऐसी मूवीज देकर आ चुके हैं जिससे जनता का दिल पहले ही वो लूट चुके हैं। लाइक बेबी मूवी इन्होंने पहले दे रखी है, एयर लिफ्ट दे रखी है, O M G two oh my god two अभी करके आई थी वो दे रखी है, जय भीम सूर्या की वो मूवी दे रखी है। तो इन सारी मूवी से भाई अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें भी ये लोग कॉम्प्रोमाइज़ तो फिलहाल नहीं करेंगे। Now take a look in a final vision यानी final talk beside of this movie कि भाई अक्षय कुमार ओरिजिनल कंटेंट पर काम क्यों नहीं करते हैं। मतलब इन्हें इतनी क्या हड़हड़ी पड़ती है कि साल में चार से पांच मूवी इन्हें लेके आनी है, बजाय इसके कि कोई एक ऐसा ओरिजिनल कंटेंट लेकर आए जो उन सारी मूवीज की भरपाई कर सके। क्योंकि रीमेक के नाम पर देखें तो भाई साहब इस बंदे की मूवी फिलहाल उतनी हिट नहीं होते नजर आ रही है, इतना नहीं चल रही है। जैसे कि रीमेक में हंड्रेड परसेंट श्योरिटी अजय देवगन की मूवीज़ देखा जाती हैं, वैसा इसके पास हंड्रेड परसेंट सक्सेस रेट तो फिलहाल अभी के लिए नहीं आ रहा है। बाकी ट्रेलर मैं कहूँ तो भाई साहब न्यू कमर्स के लिए दमदार है, फुल प्रॉमिसिंग है, मूवी दमदार मजा देकर जाएगी। फिलहाल मैं तो देखूंगा ही क्योंकि अपना काम यही है। बाकी यहाँ तक पहुँच गए तो उसका वीडियो पसंद आई है, पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते रहेंगे इसी, जय हिंद।